हेलो बच्चू आज मैं आपको क्लास एट जिसका विशे है मिल पास गनित इसकी वरक्षिट नंबर 13 समझाँगी जिसकी डेट है में पास 10 नेवेंबर 2020 आज की वरक्षिट में हम क्या करने वाले हैं आज की वरक्षिट में हम सिखेंगे एक चरवाले देखिक समी करण वाले हैं महिमा शुएता की बातचीर तो ने प्रइंगे स्वन और 2 अवाले हम्हिमा से पूछा उसकी उमर किए महीमा को डासानी वाला मेरे बड़े भॉव दो क्रमगरत संख्याएं हैं और दोनों की आयू का कुल योगती से अब स्वैम सोच लो कि मेरी उमर कितनी होगी तो श्वेता ने क्या का वहिमा से उसने यह बोला कि जो मैं हूँ और जो मेरा भाई है हम दोनों की जो उमर है ना वो दो कर्म कर्मगरत संख्याएं मतलब इवन नंबर जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं एक के बाद एक जो नंबर आते ना वो है और सम है सम मतलब इवन नंबर है वो संख्याएं और अगर हम अपनी दोनों एज जोर दे मतलब मैं और मेरा भाई हम दोनों की एज मिल जाए तो उसका योग पता है कितना आएगा लेकिन यह कर्मागरत सम संख्या है तो नहीं है एक के बाद एक वाली सबसे पहली बात तो यह कर्मागरत होता क्या है ठीक है देखो कर्मागरत मतलब होता है एक के बाद एक नंबर जैसे टू के बाद 3, 3 के बाद 4, 4 के बाद 5, 5 के बाद 6, और भी बहुत सारे ठीक है तो अब यहां sum भी तो लिखा है, तो 2 के बाद मैं 3 तो यहां ले नहीं सकते, क्योंकि यह sum नहीं होता, तो 2 के बाद 4 होगा, 4 के बाद 6 होगा, 6 के बाद 8 होगा, 8 के बाद 10 होगा, 10 के बाद 12 होगा, ऐसी बहुत सारे होगे, तो एक एक छोड़ के हैं, तो यह है क्रमागत सम, तो 10 और 20 तो कहीं से भी क्रमागत सम नहीं है, 10 के बाद 12 आएगा, पर इन दोनों को जो रूँगे तो 13 ही आएगा, तो महिमा ने यह अनुमान लगाया, तो उसका यह अनुमान तो गलत था, अब उसने फिर एक और अनुमान लगाया, अब उसने अध्यापक ने जो तरीका हमको बताया है, चलो उससे देखते है, हमने क्या क्या मान लिया, श्वेता की जो उमर है वो 2x है, 2x से क्यों माना, x क्यों नहीं माना, सबसे पहला कोशन तो यहाँ पर यह आता है, तेखो x इसलिए नहीं माना, क्योंकि नहीं यह सम संख्या की बात कर रहा है, और सम संख्या मतलब जो 2 की डेवल में आती है, है ना, इसलिए हमने 2x माना है, ठीक है, लिखा है, श्वेता की उमर एक सम संख्या है, ठीक है, फिर बड़े भाई की कितनी होगी उसके, लिखा था ना, बड़ा भाई है, तो बड़े भाई की उमर कितनी होगी, 2x प्लस 2, क्यूं भाई, 2 क्यूं प्लस किया, तो देखो ना, 2 के बाद 4 है, 4 के बाद 6 है, तो 2 में 2 प्लस करोगे, तभी तो 4 आएगा, 4 में 2 प्लस करोगे, इनकी जो उमर है उसका योग है 30 तो इन दोनों को जो रहा तो 4X आ गया ठीक है ना अब ये 2 प्लस का है उधर ले जाते हूं इसको ये माइनस का हो जाएगा ठीक है 4X is equal to 28 अब मुझे तो X का मान चाहिए तो 4 यहां multiply का तो इधर आके divide का हो जाएगा होगा नहीं होगा तो यह आगए मेरा 7 तो यह आगए मेरा यहापर कितना आ गया 7 तो श्वेता की उमर थी कितनी 2X तो 2 x 7 14 तो इसका मतलब श्वेता कितने साल कि है 14 years कि है ठीक है अब मैं आगर आपसे पुछू उसका भाई कितने साल कहे तो आप क्या करने वालो 12 इसका मतलब 14 plus 2 तो इसका भा महिमा ने अनुमाल लगाया था ना वो गलत था ठीक है तो अब यहाँ पर उसने ऐसे किया ठीक है ना जो अधियापक ने तरीका बताया अधियापिका ने चलो आगे देखते हैं अब आपको एक उधारन दे रखा है ठीक है उसका हल भी है और दो प्रशन है जो हमें खुद से खनने है छलो देखते हैं प्रवीन के पास गुलग में एक तो रूपे हैं उसने itself को और by और को की संख्या का है और कि लड़का है प्रवीन खालीबीग आप सब जानते होंगे ना पी इंग imp i ben कुछ बच्चे बिच्चे गुलभ के नाम से जानते होंगे और सायों जान है होती है नहीं होती मेरे पास भी थी मेरे पास तो भी तक है वैसे ठीक है तो सब के बास लीक तो सब आपने सेलिंग्स करते हैं था सही प्रवीनने कुछ सेलिंग्स की रुपीज की उसके पीग Mais में दक्ष को बोला दक्ष उसका फ्रेंड भी उसकता है कोई भी में कई जैसे दौ रुपे के शि वह कि पांच रूपे के शिख्के Nie करोई हो गगे OH 20 हो गई नदुगना अब अगर को पांच के पंदरा सिख्गे है तो फिर दो रुपे के कितने होंगे नो को पंदरा से करो इंटु 30 होंगे तो अगर मैं आप से कांग दो पांच रुपे के सिख्गे ए再 फिर दो रुपे के कितने होंगे तो टू इंटू एस तो टू एस होंगे है ना वोई चीज हमने लिख दी है माना गुल्लक में पांच रुपे की सिक्कों की संख्या कितनी है पांच के सिक्के हैं S तो फिर दो के सिक्के कितने होंगे 2S अब जब आप इन्हें जोड़ों के दोनों को तो कितना आना चे 180 इसका मतलब पांच रुपे के सिक्के तो है S और दो रुपे वाले सिक्के हैं 2S और टोटल मिलाके कितने पैसे है 180 तो यह हो गया मेरा 5S प्लस 4S is equal to 180 तो यहां पर आगे मेरा 9S is equal to 180 तो S कमान कितना आगे यह multiply करते हैं दूसरी साइट पर जाके divide को जाएगा बता है न साइम चेंज हो जाएंगे इसका मतलब अगर पांच रुपे के सिक्के कितने हैं बीस हैं फिर दो रुपे के कितने होंगे दो से ही तो गुना करना है चालिस तो लो आपका अंसर आगया यही आपको निकालना था ठीक है न चली आगे देखते हैं आप जो प्रश्ण हमें खुद से करने वो देखते हैं क्या रहा है वीना ने एक वस्टुनिश परिक्षा दी जिसमें कुल पचास प्रश्ण थे सही जवाब देने पर चार अंख मिले तता गलत जवाब देने पर एक अंख काटा गया यदि वीना ने सभी प्रश्णों का जवाब दिया हो और उसके कुल असी अंख आये हो तो उ पचास कोशन थे उसके अंदर अब हुआ क्या जो यह पचास कोशन है न फिफ्टी कोशन जो है इसमें अगर आप सही आंसर दोगे तो आपको फोर मार्क्स मिलेंगे चारंग लेकिन अगर आप गलत आंसर दोगे तो आपका एक नंबर कट जाएगा ऐसे आपके एक्जाम मे यह करेंगे आप लोग दोगे एक्जाम तो गलत नंबर के भी घलत अगर आप आप अनसर दे के आते हैं तो नंबर कटते हूं उसके भी वही स्टीज के साथ हो रहा है लेकिन उसके मार्कु इजितने होंगे जब सई जी हैं तो इन पचास प्रश्णों में से मैं सई वाले हता देती हूं तो मेरे गलत वाले तो बचेंगे तो गलत वाले कितने आगए फिफ्टी माइनस जी ठीक है ना आप कहा रहें सई जवाब देने पर अंक मिलें कितने अंक मिलेंगे चार अंक गलत जवाब जवाब देने पर कितने अंक कटेंगे एक अंक कटेगा है लो गुलांग उसके आए कितने हैं ऐस्जी आये चलो चार अंक मिलेंगे सहई जवाब देने पर और कितने जवाब सहब है जे तो 4J अब एक अंक कटे गगा घलत जवाब दिया तो कितने आंसर fresh है उसके 50-J अब कुल मिला के कितने आया है 80 तो आपको इसको हल करना है तो यह 4J प्लस 1 से multiply किया तो 50-J ही आया अब इस 4J में से J गया तो 3J बचा प्लस का 50 ऐसी है इस इक्वल स्टू 80 अब यह 50 प्लस का है तो दूसरे साइट पे जाके साइन पलड़ देगा अपना माइनस का हो जाएगा तो 3J आपके पास कितना आ गया 30 तो अब J निकालना है तो 3 multiply का J के साथ तो दूसरे साइड आके divide का हो जाएगा तो वह आगया आपके पास 10 इसका मतलब आपने साइज जवाबों की संख्या कितनी है यहां लिख देती हूं हमें यह आपको नीचे लिखना है पुरा आंसर ठीक है आप यह मत सूचना कि यह नहीं करना है तो साइज जवाबों की संख्या मतलब J वह आ गई आपके पास 10 ठीक है और यहां लिखते हम गलत जवाबों की संख्या ठीक है वह कितनी थी 50 माइनस जे न तो वह 50 माइनस 10 कर देते हैं जे 10 निकला है तो वह आपके पास आ गई 40 तो आपको यही निकालना था ठीक है चलिए next question देखते है क्या रहा है साथ से विभाजित होने वाले दो क्रमगत संख्याओं का योग 343 है दोनों क्रमगत संख्याओं बताइए देखो अब यहाँ पर फिर वही क्रमगत आ गया है तो वह दो संख्याओं ऐसी है जो साथ से विभाजित हो रहे है मतलब 7 से डिवाइड हो रहे है तो 7 से कहता है तो 6 6 का गैप होता है अगर मैं 6 की टेब लिखती हो हैना तो मैंने क्या किया पता है पहली संखिया को इस संख्या को स्ञाने दूसरी संख्या को ए सlli께 मानोंगी क्यूंकि जब आपने 7 में 7 diplomacy at 14 में 7 pilots जब q db 21 चलिक घांषike ना तो आप इन दोनों को is equal to 343 है ना x plus x 2x हो गया तो अब हम क्या करने वाले आगे अब जो यह 7 plus का है तो दूसरी साइड ले जाते हैं थाकि यह minus का हो जाए तो 2x अब 343 में से आप क्या करोगे 7 को minus तो 336 अब 2 यहां multiply का है तो दूसरी साइड में आके divide का हो गया है ना तो आपने इसको इससे divide कर दिया तो आपका answer आगया 168 इसका मतला यह नीचे लिखना है आपको इसके पहली संख्या आपके पास कितनी आई 168 दूसरी संख्या आपके पास कितनी आई वो आपके पास आई x plus 7 तो 168 में क्या करो आप 7 को plus कर दो ठीक है तो वो आपके पास आई 175 ठीक है अब आपको नहीं यह जाचना भी है मतलब आपको इसको बताना है कि आपने इस सही किया है तो क्या था पहली संख्या मैं अगर आप दूसरी संख्या जोर दो ठीक है ना तो आपका कितना आएगा 343 आएगा चलो पहली संख्या है 168 दूसरी संख्या है 175 एक बार आप जोर के देखना आपका 343 आ रहा है बिल्कुल आ रहा है 343 इसका मतलब जो हमने निकाला है वो आंसर हमारा क्या है बिल्कुल सही है ठीक है तो यह था मार पास स्क्रेप कीजेगा थेंक्यू